Hello everyone, this is your educator Mansi Gupta. Welcome to Ready for Study. आज हम Class 7th की सामाजिक विज्ञान यानी कि SST की worksheet करने जा रहे हैं। ये आपकी SST worksheet 25 है और इसकी डेट है 27 अक्टूबर 2021। तो बच्चे यहाँ पर आप अपना नाम लिखना, यहाँ पर आप अपने टीचर का नाम लिखना जो आपको SST पढ़ाते हैं, ठीक है। देखो हम अपनी worksheet में मुगल साम्राज्य के बारे में पढ़ रहे हैं। अभी तक हम किसके बारे में पढ़ चुके हैं? अभी तक हम बाबर और बाबर के बेटे हुमायूं के बारे में पढ़ चुके हैं। अब हम आगे पढ़ेंगे कि हुमायूं के जो बात हमने अकबर भी पढ़ लिया है, अब अकबर का बेटा जहांगीर जो था हम उसके बारे में आज पढ़ेंगे, ठीक है। इसको सलीम का नाम भी दिया जाता था जी। आपने इसके ऊपर एक चैनल, इसके ऊपर तो मतलब मुगल साम्राज्य के ऊपर काफ़ी सारे जो है वो आए हैं, सीरियल्स आए हैं, तो आपने देखे भी होंगे। अकबर के ऊपर स्टोरीज भी हैं, मूवीज़ भी आई हैं। तो उनका जो बेटा होता है वो होता है शाहजहाँ जहांगीर, जो काफ़ी मतलब इसको हिस्ट्री में दिखाया गया है कि बहुत ही बेकार राजा था, ठीक है। अपने साम्राज्य को अच्छे तरीके से ये आ, मतलब समेट के नहीं रख पाया था। जहांगीर ने अकबर के सैन्य अभियानों को आगे बढ़ाया। मेवाड़ के सिसोदिया शासक अमर सिंह ने मुगलों की सेवा स्वीकार की, मतलब इन्होंने जो है मेवाड़ को अपने अंडर में ले लिया था, ठीक है। इसके बाद सिखों, अहोमों और अहमदनगर के खिलाफ अभियान चलाए गए जो पूर्णतः सफल नहीं हुए। इनका जो टाइम पीरियड था बहुत ही शांति वाला था, इन्होंने ज़्यादा लड़ाइयाँ नहीं लड़ी, ठीक है। ये ऐसा कहा जाता है कि ये थोड़े लड़की बाज टाइप के थे, ठीक है, और अफीम वगैरह के नशे वगैरह में ज़्यादा रहा करते थे, ठीक है। राजपाट से इनको ज़्यादा कुछ लेना देना था नहीं। जो उनकी वाइफ थी नूर जहाँ, वो पूरा प्रशासन जो है संभाला करती थी अपने टाइम पे, ठीक है। जहांगीर के शासन के अंतिम वर्षों में राजकुमार खुर्रम, खुर्रम जो है शाहजहाँ का नाम है, जो बाद में सम्राट शाहजहाँ कहलाए, ने विद्रोह किया। जहांगीर ने चित्रकला को काफी बढ़ावा दिया। नूरजहां का जहांगीर के दरबार में काफी प्रभाव था। वह एकमात्र मुगल शासिका थी जिसके नाम पर सिक्के चलाए गए, मतलब पहली पहली ऐसी महिला थी मुगल साम्राज्य की जिसके नाम के सिक्के जारी किए गए थे, ठीक है। अब हम बात करते हैं जहांगीर के बेटे शाहजहां की। शाहजहां ने अपने मतलब मुगल साम्राज्य को राजा बनने के बाद बहुत सारे अभियान किए, जिसमें से कुछ अभियान के बारे में आज हम पढ़ रहे हैं। दक्कन में शाहजहां ने अभियान जारी किया और अफगान अभिजात खान जहान लोदी को विद्रोह में पराजित किया, ठीक है। अहमदनगर के विरुद्ध भी उन्होंने अपना अभियान चलाया, जिसमें बुंदेलों को हराकर ओरछा पर उन्होंने अपना कब्जा जमा लिया। नेक्स्ट है उत्तर पश्चिम में बल्ख। उत्तर पश्चिम का कहाँ होता है इलाका, यानी कि कश्मीर के पास का इलाका। उत्तर पश्चिम में बल्ख पर कब्जा करने के लिए उज्बेकों के विरुद्ध अभियान चलाया जो कि असफल रहा। परिणाम स्वरूप कांधार सफावियों के हाथ में चला गया। देखो सफावी राजा और शाहजहां के बीच में हमेशा से एक तकरार चलती रही, ठीक है। और मतलब दोनों ही बहुत पावरफुल थे, ना शाहजहां अपने पास से पीछे हट रहा था, ना ही सफावियों अपने पास से पीछे हट रहे थे, ठीक है। 1632 यानी कि 1632 में अंततः अहमदनगर को मुगलों के राज्यों में मिला लिया गया तथा बीजापुर की सेनाओं ने सुलह के निवेदन सुलह के लिए निवेदन किया। सत्रह सत्तावन व अट्ठावन में शाहजहां के पुत्रों के बीच उत्तराधिकार के लिए झगड़ा शुरू हो गया। और इसमें कौन विजय हुआ? इसमें औरंगज़ेब विजय हुआ, ठीक है? इसमें औरंगज़ेब की विजय हुई और दारा शिकोह समेत उनके तीनों भाइयों को मौत के घाट उतार दिया गया। औरंगज़ेब बहुत ही चालाक लोमड़ी टाइप के राजा थे, ठीक है? इन्होंने अपने चारों के मतलब बाकी के जो तीन भाई थे उनको जान से मरवा दिया था। क्यों? ताकि कोई भी उनका भाई जो है उनको मतलब अपने लिए एक साम्राज्य की यानी एक गद्दी की पेश जो है चुनौती उनको ना दे गद्दी के लिए कि भाई मेरे को भी राजा बनना है, ठीक है? उन्होंने कहा कि ये समस्या ही पैदा ना हो, उससे अच्छा है कि मैं अपने भाइयों को ही उड़ा दूँ। तो उन्होंने अपने भाई बहनों को मार दिया था, ठीक है? औरंगज़ेब को उत्तर भारत में सिख, जाट, सतनामियों, उत्तर पूर्व के अहोम और दक्कन में मराठा के विद्रोह का सामना करना पड़ा। औरंगज़ेब का पूरा शासन जो था ना, पता है कैसे लड़ते लड़ते चला गया, बहुत लड़ाई लड़ी इन्होंने। कहते हैं कि मुगल साम्राज्य के टाइम पे गंगा जो सीधी बहती थी उसको इन्होंने उल्टा कर दिया, इन्होंने हिंदू विरोधी नीतियों को अपनाया। उत्तर पश्चिम यूसुफजई व सिखों के विरुद्ध अस्थायी रूप से असफल हुए। औरंगज़ेब को मृत्यु के बाद उत्तराधिकार के लिए उनके पुत्रों में संघर्ष हुआ। औरंगज़ेब की मृत्यु के साथ ही मुगल साम्राज्य का विघटन आरंभ हो गया था, ठीक है। अब आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं। देखो यहाँ पर आपको एक एक्टिविटी दी हुई है जिसमें बताया है कि मुगल सम्राट शाहजहां को उनकी स्थापत्य कला यानी कि इमारतों के बनाने के लिए जाना जाता है। तो उन, उन्होंने जिन जिन इमारतों का निर्माण करवाया था उनके बारे में आपको जानकारी एकत्रित करनी है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे फिर एक प्रश्न दिया हुआ है कि शाहजहां के विजय अभियानों पर एक नोट लिखिए। फिर यहाँ पे आपको पूछा है कि सत्य और असत्य बताइए। तो नूरजहां शाहजहां की पत्नी थी, तो ये बिल्कुल सत्य है, तो यहाँ पे आप लिख लिख देना कि ट्रू है, ये सत्य है, ठीक है। औरंगज़ेब जहांगीर का पुत्र था, तो ये गलत है, क्योंकि औरंगज़ेब किसका बेटा था? वो तो शाहजहां का बेटा था, ठीक है। तो ये और बल्कि जो जहांगीर है वो तो औरंगज़ेब के दादाजी थे, बेट पापा थोड़ी थे कोई, ठीक है। फिर आपको एक्टिविटी टू दी है कि मान लीजिए आप एक मुगल सम्राट हैं और उत्तराधिकार के लिए होने वाले युद्धों को रोकने के लिए कुछ उपाय बताइए, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन का आंसर ये रहा कि शाहजहां के कौन कौन से विजय अभियान थे। तो मैंने भी आपको बताया ना कि शाहजहां के चार विजय अभियान, सॉरी तीन विजय अभियान थे। एक थे शाह दक्कन में था उन्होंने उनका, जिसमें उन्होंने अभि अफगान अभिजात खान जहान लोदी को हराया था। दूसरा उनका अभियान अहमदनगर में था, जहां उन्होंने बुंदेलों को हराया था। और तीसरा उनका अभियान उत्तर पश्चिम में था, परंतु यह असफल रहा क्योंकि वह क्या कहते हैं उज्बेकों को, यह उद्योगों लिख दिया है मैंने, लेकिन यहाँ पर उज्बेक आएगा, उज्बेकों के विरुद्ध था और वो असफल रहा, ठीक है। अब आपकी जो एक्टिविटी वन थी कि शाहजहां ने कौन कौन सी बिल्डिंग्स बनवाई, तो मैंने उनके नाम यहाँ पे लिख दिए हैं। लाल किला बनवाया था दिल्ली वाला, ठीक है। यहाँ पे जो आप चाट पकौड़ी खाए आते हो ना खड़े होके, कभी जानने का कोशिश करना कि वहाँ का इतिहास क्या है, बहुत अच्छा इतिहास है। ये बहुत प्यारी बिल्डिंग जो है शाहजहां ने बनवाई थी अपने टाइम पे, ठीक है। वहीं आपको नई दिल्ली में पास में ही नेक्स्ट मेट्रो स्टेशन है जामा मस्जिद का, आप जामा मस्जिद भी जा सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छी जगह है। चांदनी चौक का पूरा इलाका है, यहाँ पे पड़ता है ये। ताजमहल और मोती मस्जिद, ये दोनों ही चीज़ें आपकी आगरा में पड़ती हैं। आगरा के लाल किला के पास ये दोनों चीज़ें पड़ती हैं, बिल्कुल साथ साथ दिखती हैं ये, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा हो गया, ये मोती मस्जिद है, ठीक है, और ये आपका ताजमहल है, ठीक है। तो आप लोग इसको समझ गए होंगे। और रही बात एक्टिविटी टू की, तो उसमें क्या है कि आप अपने आप को कोई राजा समझिए और अगर मान लीजिए आपके पुत्र लड़ रहे हैं उत्तराधिकार के लिए तो आप कैसे शांत करेंगे। अगर हम होते तो हम ऐसे शांत करेंगे कि हम अपने जीते जी उनके बीच में ज़मीन का जो है बंटवारा कर देंगे ताकि बाद में उनको लड़ाई ही ना हो, ठीक है। तो बस ये आपकी worksheet इतनी थी। अगर आपको ये सारी एक्सप्लेनेशन अच्छी लगती है, video पसंद आती है तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, video को लाइक कीजिए और कमेंट करके मुझे भी बताना कि video कैसा लगा, ठीक है। और अगर चैनल पर नहीं है तो SUBSCRIBE करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट worksheet के साथ, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.